हेलो दोस्तों स्वागता आपका हमारी यूट्यूब चैनल हेल्ट डेली ग्यान में इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा खांसी सर्थी जुकाम को खतम करने का घेल उपाय के बारे में तो आजे शुरू करते हैं यह जो उपाय है यह आपको घर पर ही मिल जाएगा आपको एक भी पैसा कर्च करने के या दवाई लेने की ज़रत नहीं है तो क्या क्या है सबसे पहले अध्रक हैं बाद में मैं आपको बताऊंगा कैसे कैसे बनाना हल्दी चूना धाल चीनी किस्मि मेतिदाना कालिमेट्स तुल्शी का पत्ता यह सब आपके घर में मिल जाती है आपको कहीं जाने की ज़रत नहीं है तो आईए मैं आपको बताता हूं उप्योग करने का तरीका कैसे कैसे है तो सबसे पहले तरीका है अद्रक का रस निकाल ले उसे हलका सा गरम कर ले अब उसमें शैद में लाकर पी ले अब आप पूछेंगे मात्रा कितनी रखनी है आदा चमच अत्रक करस और आदा चमच शैद यह तो हो गए एक नुस्का और एक बात और वता तो शैद के साथ किसी भी चीज को गरम ना करें सबसे पहले यह जिसा अद्रक का रस न खली और उसे गरम खल लें ठंडा होना पर बात में शैद बनाएं दूसरा तरीका क्या है अत्रक के रस में तुल्सी का रस मिलाएं इसे हलका सगरम कर लें मात्रा पहली बता दो अत्रक के रस लेना आदा चमच ठीक है जी तुल्सी का रस रेना आदा चमच अब इसमें सैद मिला दे यह एक चमच से ज़्यादा नहीं लेना और दिन में दो से तीन बार ले सकते हैं ठीक है जी इसके बाद है हल्दी हल्दी को खाने का सबसे अच्छा तरीका है सबसे अच्छा तरीका है तरीका है दूद के साथ दूद में आदे से कम चमच हल्दी मिलाकर घरम करना ठंडा होने पर पी लें ठीक है दूद नहीं है तो पानी के साथ भी इसे ले सकते हैं यदि किसी का गलावेट गया है तो क्या गरना है उसके लिए आदा चमच से कम हल्दी गी गाय काओ या भैसकाओ दूद में गरम करना और पी लें ठीक है इससे आपका गलाव एटना ठीक हो जाएक यह आपको सभी नुस्के बतादी सर्दी जुखाम को खतम करने लिए वीडियो पसंद आईयो तो लाइक करें धन्यवाद